देखो भाई कुछ भी कहो यार, टॉप टीचर्स तो ना online coaching में ही मिलते हैं।
online में ना हो रही पढ़ाई वढ़ाई, रैंक निकालनी तो offline जाना पड़ेगा।
चुपचाप बेटा online में पढ़ लो, नहीं तो offline में पाँच छह लाख रुपए बर्बाद हो जाएंगे।
कम से कम जो टीचर सामने बैठा दिखेगा डाउट तो पूछ सकते हैं कम से कम।
बेटा कहाँ kota वोटा जाओगे, होमसिक हो जाओगे। चुपचाप अपने घर पे रहो, मम्मी पापा के साथ रहो, घर का खाना खाओ प्रेम से और रैंक लाओ।
फोन उठाते हैं पढ़ाई के लिए और पता चल रहा है वहां चल रही है रील शॉर्ट। आप ही बताओ सारी चीजें। चलो
तो भैया देखो ये लड़ाई तो बड़ी खतरनाक है कि पढ़ाई हम करें online करें या offline करें, समझ ही नहीं आता क्या सही है क्या गलत है। और बात यह है कि हर बच्चे के लिए हर चीज सही नहीं होती और दस लोग दस तरह की बात बोलते हैं। मम्मी पापा बाहर में अंकल लोगों की बातें सुन लेते हैं, किसी की उनकी बात सुन लेते हैं, कोई कहता है online पढ़ो, कोई कहता है offline पढ़ो। यार हमारे लिए क्या सही रहेगा? और भाई बच्चे क्या कर रहे हैं आजकल, एक साल online पढ़ते हैं, फिर अगले साल offline पढ़ते हैं, फिर एक साल online, फिर एक offline, और भाई कोचिंगों की कमाई करवाते जा रहे हैं। तो चलो यार देखो ये डिसीजन ना बड़ा सोच समझ के लिया जाता है और हर बच्चे के लिए सही चीज अलग अलग है ना, तो उसके बारे में मैं तुम्हें बताने वाला हूँ इस वीडियो में फटाक से। इसके बेसिस पे तुम डिसाइड कर पाओगे कि तुम्हारे लिए क्या सही रहेगा, है ना। और अभी क्योंकि देखो कोविड के टाइम पे सिचुएशन अलग थी, 2020 की बात अलग थी, तब तो ऑप्शन ही नहीं थे। आज जब हमारे पास ऑप्शन है, इतनी सारी सारी की सारी offline coaching वापस खुल चुकी है, unacademy के खुद के इतने सारे offline सेंटर खुल चुके हैं, online भी इतने अच्छे से चल रही है, इतने सारे टीचर्स हैं और इतनी सारी रैंक्स प्रोड्यूस हो रही हैं, तो हमारे लिए क्या सही रहेगा उसके बारे में अपन बात करने वाले हैं ना। अपन बात करेंगे भाई online offline के किसके क्या क्या फायदा नुकसान है, हर एक सबका भाई कुछ फायदा कुछ नुकसान होता है। तुम्हारे ऊपर तुम्हारे लिए क्या सही रहेगा वो तुम डिसाइड कर सकते हो। भाई कौन सी कोचिंग में जाके पढ़े ये भी बताऊंगा भाई, है ना। अलग अलग शहर में जो offline coaching होती है, kota की कोचिंग में क्या फर्क है, दिल्ली की कोचिंग्स में क्या फर्क है, नॉर्मल कोचिंग्स में क्या फर्क है, क्योंकि तुमको पता होगा यार, है ना। मैंने लगभग ऑल ओवर इंडिया पढ़ाया हुआ है, कई शहरों में मैंने पढ़ाया हुआ है ना, ठीक है, साउथ से लेके है ना दिल्ली वगैरह, खुद पढ़ने भी गया हुआ हूं मैं, है ना। तो और अगली चीज भाई, क्या online में पढ़ के टॉप रैंक आ सकती है, है ना। खैर ये वाला क्वेश्चन दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी में बच्चे पूछते थे कोविड के टाइम में, तब तो वैलिड था, आज वैलिड नहीं है, क्योंकि आज जो रिजल्ट्स हम प्रोड्यूस कर चुके हैं online से वो सभी को पता है यार, है ना। लाइक फिजिक्स में बात करें तो NEET 2022 में तो इंडिया का बेस्ट रिजल्ट प्रोड्यूस करा एक सिंगल बैच से मेरे स्टूडेंट्स ने। ये वो सारे बच्चे हैं जो मुझसे एक साल या दो साल, है ना, unacademy पे एक्सक्लूसिवली online पढ़े थे ना। JEE की बात करें तो यार JEE में भी I think सबको रिजल्ट पता ही है जो unacademy ने प्रोड्यूस करा है। ये इस साल का रिजल्ट है अभी, है ना, अप्रैल अटेम्प्ट का, है ना। खैर offline coaching से भी बहुत अच्छे रिजल्ट आए, तो वो क्वेश्चन तो नहीं रहा ना, पर हमारे लिए क्या सही रहेगा online offline, उस पर अपन बात करते हैं ना। तो देखो कुछ फैक्टर्स हैं जिनके बेसिस पे तुम डिसाइड कर सकते हो कि तुम्हारे लिए क्या सही होगा, उनको अपन एक एक करके डिस्कस करते हैं ना। देखो ना, और मैं सब कुछ डिटेल में बताता जाऊंगा, और इतना ही नहीं सिर्फ online offline comparison नहीं करूंगा, साथ में किस शहर की किस कोचिंग में क्या मिलता है और क्या नहीं मिलता है ना। तो यहाँ पे किसी भी चीज का आंसर बिल्कुल एग्जैक्ट वन या जीरो नहीं है, है ना। तो मैं तुम्हें हर जगह की सच्चाई बताता हुआ चलूंगा ना। देखो, और देखो ये वीडियो कंप्लीटली अनबायस्ड होने वाला है ना, क्योंकि देखो अब तुम कहीं भी पढ़ो, online पढ़ो offline पढ़ो, तुम्हें पता होगा तुम online भी मेरे पर्सनल गाइडेंस में पढ़ सकते हो, offline भी पढ़ सकते हो ना, तो it doesn't matter, वो डिसीजन तुम्हारा होगा, है ना।
इंडीड हमने अपने खुद के कई बच्चों को इस बार offline भेजा है, कई बच्चों को offline भेजा है ना। हमारी टीम के कई टीचर offline पढ़ा रहे हैं, है ना, kota में ही पढ़ा रहे हैं, अलग दिल्ली में भी पढ़ा रहे हैं। चलो बताते हैं तुमको, है ना। सबसे पहले देखो बेसिक्स ऑफ फैक्टर ट्रैवल टाइम भाई बचाना है तो online बेसिस में कोई डाउट नहीं, सबको पता है ये बेसिक सी चीज भाई, है ना। रैंक्स की बात करें तो भाई यहाँ देखो इसमें भी कोई डाउट नहीं भाई, आज तक ज्यादा रैंक्स offline से आई हैं, है ना। पर भाई offline हमेशा से चलता आ रहा है, online को तो अभी चार साल हुए हैं यार, है ना, ठीक है। पर हाँ भाई मैक्सिमम रैंक्स तो offline से आती है, उसका रीजन भी मैक्सिमम बच्चे offline में पढ़ते हैं। पर बात करें तो यार पिछले एक दो सालों में online ने इंडिया की like some of the best result produce करें। अगर तुम परसेंटेज रिजल्ट की बात करोगे तो यार online बराबरी पे चल रहा है। अब वो चीज़ गई है, वो चीज़ पुरानी हो चुकी है, क्योंकि देखो सीधी सी बात है, रिजल्ट लाने के लिए जो जो चीज़ें चाहिए होती हैं वो सब तुमको online मिलती है ना, वो सब तुमको online भी मिल रही है, offline भी मिल रही है। जो टॉप टीचर तुम्हें offline मिल रहे हैं, इंडीड उससे बेटर टीचर तुम्हें online में मिल जा रहे हैं, है ना। तो दोनों के अपने फायदे नुकसान है, हाँ, पर अगर हम बोले तो भैया अभी तक तो सबसे ज़्यादा रैंक्स offline से आई, इसमें भी डाउट नहीं है, फैक्ट है। अगली बात करें भाई पर्सनल अटेंशन, ये एक चीज़ है ना। देखो यार online में पढ़ रहे हो, अब online में भी अलग अलग तरीके की कोचिंग है ना, कुछ जगह हज़ार बच्चे पढ़ रहे हैं बैच में, कुछ जगह दो सौ बच्चे पढ़ रहे हैं एक बैच में online के, कुछ जगह online के एक एक बैच में एक एक लाख बच्चे पढ़ रहे हैं ना। तो अब डिपेंड करता है भाई, पर्सनल अटेंशन उतनी नहीं मिल पाती है ना, टीचर से जाके डाउट नहीं पूछ सकते वैसे उस उस डायरेक्टली वे में, है ना, जो अपना कन्वेंशनल तरीका तरीका था offline में। तो उस हिसाब से यार अगेन offline coaching बेटर है ना। पर यहाँ पर भी मैं बता देता हूँ, यहाँ पर भी अलग अलग शहर की अलग अलग कहानी है, ध्यान रखना। इट्स नॉट लाइक ये सारी offline एक जैसी हैं। तो देखो यार अगर तुम किसी शहर में पढ़ रहे हो, जैसे इंदौर है, नागपुर है, है ना, ऐसे बहुत सारे शहर होते हैं, तो अगर तुम्हारी कोचिंग में एक बैच में अगर पचास साठ बच्चे हैं तो, तो भाई टीचर का बहुत अच्छा पर्सनल अटेंशन मिलता है, इसमें कोई डाउट नहीं है ना, इसमें कोई डाउट नहीं। बढ़िया टीचर ऐसा आपका देखता भी तुम्हें क्या दिक्कत है, बात कर सकते हो, क्लास के बाद टीचर से पूछ सकते हो, जो कि अपने आप में बहुत अच्छी चीज़ होती है कि टीचर के तुम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में हो ना। पर वहीं पर अगर मैं बात करूँ तो ये चीज़ kota में नहीं मिल पाती है, तुमको पता होना चाहिए, है ना। दिल्ली वगैरह की भी कोचिंग्स में मिल जाती है, वो भी डिपेंड करता है कोचिंग टू कोचिंग यार, वो भी कोचिंग टू कोचिंग डिपेंड करता है ना, वो तुम्हें पता करना होगा ना। मतलब तुम अगर कहीं जा रहे हो तो तुम्हें पता होना चाहिए तुम्हारी रिक्वायरमेंट क्या है और वो चीज़ पूरी हो रही है नहीं हो रही। क्योंकि kota में बात करें तो यार बैच स्ट्रेंथ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ तक भी पहुंचती है ना। तो जो अगर तुम्हें लग रहा है कि वो पचास साठ चालीस के बच्चों का जो बैच होता है वो यहाँ पे नहीं मिलता है, ये पता होना चाहिए ना, kota की कोचिंग्स में नहीं मिल पाता ना। तो ये पता कर लेना तुम जहीं भी पढ़ने जा रहे हो ना, वो चीज़ें तुम्हें पता होनी चाहिए ना। तो अगर क्योंकि तुम्हारे लिए अगर पर्सनल टीचर के डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में होना और पर्सनल अटेंशन उतना इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज़ तुम्हें पता होनी चाहिए। अगली चीज़ बात करें भाई online में, है ना, तो online में ऑफकोर्स यार अगर बैच में एक एक लाख बच्चे हैं तो वो नहीं हो पाएगा ना। पर अगर बैच में पाँच सौ हज़ार बच्चे लिमिटेड पढ़ते हैं तो भी उतना अच्छा नहीं हो पाता, जो चालीस पचास बच्चों के केस में हो जाता है उतना अच्छा नहीं हो पाता, है ना, पर हाँ हो जाता है ना, ठीक है। तो इसमें देखो हर जगह अपने अलग अलग तरीके हैं ना पर्सनल अटेंशन को देखो, क्योंकि मैं जिस भी सिस्टम में आता हूँ यार, मैं बच्चों की नीड समझ के उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करता हूँ ना। तो जो बच्चे मुझसे online में पढ़ते हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए मैंने अपना प्रीमियम ग्रुप बना दिया है ना। तो प्रीमियम ग्रुप में भाई हमारे नो फिजिक्स टीचर्स हैं ना, ठीक है, उसकी स्लाइड डालना भूल गया हूँ, उसका एक वीडियो डाल दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में ना, प्रीमियम ग्रुप में कैसे एंटर कर सकता हूँ। पर प्रीमियम ग्रुप में भाई जो पर्सनल अटेंशन दिए वो इस वक्त कहीं भी पूरे इंडिया में किसी भी online offline में एग्जिस्ट नहीं करती, अगर मैं अपने प्रीमियम ग्रुप की बात करूँ ना।
तो वहाँ पे सुबह आठ बजे से लेकर रात के साढ़े ग्यारह बजे तक डाउट चलते हैं, है ना। जो PhysiCSAHOLICS में मेरे साथ नो फिजिक्स टीचर्स हैं वो जुड़े हुए हैं, जो सीनियर टीचर्स हैं जो खुद इंडिया की टॉप कोचिंग्स में पढ़ा रहे हैं ना, वो तुम्हारे डाउट लेते हैं। वहाँ पे मेंटरशिप सेशंस होते हैं हर रोज, एवरी डे। ऑडियो कॉल पे तुम टीचर से बात करके अपनी क्वेरी वगैरह रिजॉल्व कर सकते हो ना। तो मतलब देखो जो समस्या होती है उसको रिजॉल्व करके उस करने की कोशिश करते हैं, उसके लिए बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं। और यही चीज़ मैंने करी है। यही रीजन है कि यार मेरे स्टूडेंट्स हर साल इंडिया की टॉप रैंक सिक्योर कर रहे हैं ना। लास्ट ईयर तो पूरे इंडिया का बेस्ट रिजल्ट दिया है, अगर मैं NEET 2022 में बात करूँ, है ना, ठीक है, और इस साल भी आने ही वाला भी है ना। तो अगर मैं बात करूँ फैकल्टीज़ की बात करूँ तो यार यहाँ पे तो online बहुत ऊपर है, है ना। क्योंकि देखो जब आप, ये भी आपको पता होना चाहिए, जब आप offline में जाते हो, है ना, जब आप उन बैचेस में पढ़ते हो जहाँ पे फोर्टी फिफ्टी फिफ्टी बच्चे होते हैं सिर्फ, है ना, तो वहाँ पे आपको टीचर्स अच्छे रहते हैं, मतलब उस लेवल के नहीं मिल पाते हो। यहाँ पे थोड़ा सा किस्मत वाला भी फैक्टर होता है, मैं बता देता हूँ ना, है ना, offline वालों को पहले मैं बता देता हूँ ना किस शहर की क्या कहानी है, ताकि तुम डिसाइड कर सको, है ना। तो उसमें क्या होता है यार, कभी कभी तो बहुत अच्छे टीचर्स मिल जाते हैं, पर जनरली तुम्हें फ्रेशर टीचर्स मिलेंगे ना, है ना। जब आप उन उन बैचेस में पढ़ते हो जहाँ पे सिर्फ फोर्टी फिफ्टी स्टूडेंट्स होते हैं ना, तो पर्सनल गाइडेंस मिलता है, पर टीचर्स फ्रेशर होते हैं, एक साल दो साल तीन साल वाले, कुछ कुछ बिल्कुल तुरंत कॉलेज से निकल के आए हुए होते हैं ना। कुछ टीचर हो सकते हैं कुछ सब्जेक्ट में बहुत अच्छे टीचर भी मिल जाते हैं, और कुछ में बिल्कुल ऐसे मिलते हैं कि पढ़ने का मन नहीं करता ना। ये एक्चुअल कहानी बता रहा हूँ, तुम में से तुम लोग भी पढ़े हुए होगे, तुम लोगों को भी पता है, तुम्हारे बड़े भाई बहन दोस्त वगैरह पढ़े होंगे, तुम्हें ये कहानी पता होंगी ना। अब यहाँ पे kota में जाने में एक फायदा हो जाती है offline में ना, तो देखो हर जगह अपने फायदे नुकसान है। kota में जाओगे तो पर्सनल अटेंशन उतना नहीं मिल पाता टीचर से, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होना उतना उतना आसान नहीं होता है ना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं, पर टीचर्स आपको अच्छे लेवल के मिल जाते हैं ना, टीचर्स आपको अच्छे लेवल के मिल जाते हैं ना। तो देखो हर जगह की कोचिंग का अपना फायदा नुकसान है ना। दिल्ली में जाओगे, नागपुर में जाओगे, इंदौर वगैरह में जाओगे, ऐसे शहरों में जाओगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम होते हैं एक बैच में, पर फिर टीचर्स आपको उतने बिल्कुल जो टॉप वाले होते हैं, जो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हर सब्जेक्ट में नहीं मिल पाते हैं ना, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे online की बात कर लें ना, online की बात कर लें, है ना, तो online में देखो नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा होते हैं ना, ठीक है। हमारे यहाँ पाँच सौ हज़ार बच्चे पढ़ते हैं एक बैच में, कहीं कहीं एक लाख भी पढ़ते हैं ना, तो वो ठीक है ना। पर वो ये कि आपको टीचर्स पर बेस्ट मिल जाते हैं, जो बेस्ट टीचर्स हैं इंडिया के इस वक्त, जैसे kota के जो सबसे अच्छे टीचर्स थे वो इस वक्त unacademy online पे पढ़ा रहे हैं ना, उनमें से बहुत सारे offline में भी पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो वो ये भी ये भी फैक्टर तुम्हें ध्यान रखना है ना कि किसके लिए कौन सा फैक्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो याद रखना, ठीक है। तो देखो एक चीज़ और मैं बता देता हूँ ना, इन दोनों में से तुम्हारे लिए भी डिसाइड करना मैं आसान कर देता हूँ। देखो अगर तुम वो बच्चे हो जो खुद से मोटिवेटेड हो, खुद से बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन हो, तो बिलीव मी तुम्हारे लिए टीचर ज़्यादा मैटर करता है। तो तुम नंबर ऑफ स्टूडेंट पर उतना ध्यान मत दो। अगर तुम खुद से पढ़ाई कर लेते हो तुम समय बर्बाद नहीं करते। इंडीड पेरेंट्स अगर देख रहे हैं तो वो भी ध्यान रखें, है ना। तो अगर तुम खुद से पढ़ाई कर लेते हो तुम्हें किसी को बोलने की जरूरत नहीं पड़ती, दिन के बारह तेरह घंटे खुद से पढ़ते हो, तो भाई तुम टीचर पे ज्यादा ध्यान दो कि तुम्हें हर सब्जेक्ट में अच्छा टीचर मिलना चाहिए ताकि तुम्हारी तैयारी हो जाए, है ना। जो टीचर कंसिस्टेंटली हर साल इंडिया के बेस्ट रिजल्ट प्रोड्यूस करते हैं उनके साथ पढ़ो आप। पर अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि भैया आप पढ़ाई खुद से नहीं कर पाते, आपको चाहिए कि कोई रोज आपको होमवर्क चेक करे, है ना, कोई रोज आपसे बात करे, पूछे क्या रहा नहीं करा, है ना, तो भाई फिर उस केस में तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है कि तुम छोटा बैच ज्वाइन करो। उस केस में kota भी जाना तुम्हारे लिए सही नहीं है। उस केस में आप आपके शहर में जो भी एक अच्छी सी कोचिंग है, है ना, वहां पे पता कर लो यार किस कोचिंग में सिर्फ एक बैच में चालीस पचास से ज्यादा बच्चे नहीं होने चाहिए, उस बैच में जाके पढ़ो, ठीक है, तो वो तुम्हारे लिए बेटर रहेगा।
ठीक है। चॉइस ऑफ फैकल्टीज, तो offline में ये चीज़ है यार, है ना, ये एक इंडीड बहुत बड़ा फैक्टर था, बहुत ही बड़ा फैक्टर ये है ना, एक नेगेटिव पॉइंट है कि आपको जो बैच मिल गया आपको अब उन्हीं टीचर से पढ़ना है ना। मान लो आपको फिजिक्स में बहुत अच्छे टीचर मिल गए, इनऑर्गेनिक में मिल गए, ऑर्गेनिक में मिल गए, मान लो फिजिकल समझ में नहीं आ रही, तो अब आप कुछ कर नहीं सकते, आपका चॉइस नहीं होती। online में जैसे अनअकैडमी की बात करें तो अनअकैडमी में पे जो बच्चे प्लस है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, तो अनअकैडमी के जितने भी टीचर हैं आप किसी भी टीचर से पढ़ सकते हो। मतलब हर सब्जेक्ट में आपके पास दस दस पंद्रह पंद्रह टीचर के ऑप्शन होते हैं। यू कैन डिसाइड कि आपको कौन से टीचर से अच्छा लग रहा है, आप उस टीचर से पढ़ो, उससे समझो, है ना, ठीक है। ये एक फायदा हो जाता है ना। यहाँ पे एक कॉम्बो बना सकते हैं भाई बच्चे, है ना, कि अगर कोई बच्चा offline पढ़ रहा है तो इंडीड ये बहुत सारे बच्चे करते हैं, वो online का भी सब्सक्रिप्शन साथ में लेकर रख लेते हैं अनअकैडमी का ना, बट अगेन वो थोड़ा कॉस्टली पड़ जाता है ना। तो मैं बस सारी चीज़ें बताता जा रहा हूँ जो कर सक, जो पॉसिबिलिटी है, तो मैं अपने हिसाब से देखना है तुम्हारे लिए क्या बेस्ट रहेगा ना। तो साथ में अगर मान लो तुम्हें एक पर्टिकुलर, मान लो फिजिक्स में अच्छे टीचर नहीं मिले, फिजिक्स में उतना समझ में नहीं आ रहा, कई बार क्या होता है टीचर बहुत अच्छा होता है, हमें समझ में नहीं आ रहा होता, तो फिर आप भाई आप वाली क्लासेस आके online में कर सकते हो। जैसे मैं बता देता हूँ, मेरी क्लास में ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो offline पढ़ रहे हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया, वो सिर्फ फिजिक्स करने के लिए आते हैं, बहुत सारी, हर साल की कहानी है, हर साल की, है ना। अफोर्डेबिलिटी की बात करें तो again this is no brainer यार। offline में पाँच से छः लाख का खर्चा है अगर आप kota वगैरह जाते हो, है ना, दिल्ली वगैरह जाते हो ना। online में भाई तीस चालीस हज़ार रुपये साल का आता है खर्चा, है ना। अनअकैडमी तो और भी अभी ऑफर वगैरह जब चलते हैं तो भाई twenty five thousand thirty thousand तक पड़ जाता है ना, ठीक है, है ना। मोबाइल फ़ोन डिस्ट्रैक्शन, ये एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। देखो मैं सारी चीज़ें बता दूँ, ये बहुत बड़ा नेगेटिव है online का, ये बहुत इंपॉर्टेंट। देखो है ना, अगर तुम उन स्टूडेंट्स में से हो जो फोन उठाते हो पढ़ाई करने के लिए, थोड़ी देर लेक्चर देखते हो फिर बोर होने लगते हो तो यूट्यूब पे वीडियो देखने लगते हो, मोटिवेशनल देखने लगते हो, कॉमेडी वीडियो देखने लगते हो, स्ट्रेटजी वीडियो देखने लगते हो, रील चलाने लगते हो, सोशल मीडिया चलाने लगते हो, तो भाई साहब फिर online में आप गलती से भी मत आना, मैं अभी बता देता हूं, online फिर आपके लिए घातक हो जाएगा, क्योंकि जो मोबाइल फोन जो तुम्हारा सबसे बड़ा दोस्त है वो सबसे बड़ा दुश्मन बन जाएगा फिर। तो अगर भाई वो वाला सेल्फ discipline नहीं है, लेक्चर बंद करके, यही चीज मैं बोलता हूं जब बच्चे मुझसे पूछते हैं ना सर online offline में, यही तीन चार बातें पूछता हूं उनसे, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। अगर भाई तुम लेक्चर बंद करके कुछ और चलाने वाले हो तो भैया फिर आप offline में जाकर पढ़ाई करो, और offline भी बिल्कुल छोटे बैच वाला ज्वाइन करो जहां पे चालीस पचास से ज्यादा बच्चे ना हो, इससे ज्यादा नहीं होने चाहिए। टीचर, हर टीचर तुम्हारा ध्यान रखे, हर टीचर को तुम्हारा नाम पता है, रोज तुम्हारे बारे में पूछ रहा है, ऐसे बैच में ज्वाइन करो। जो पेरेंट्स देख रहे हैं वो भी ध्यान रखें। पर अगर तुम सेल्फ discipline वाले बच्चे हो, सेल्फ discipline वाले बच्चे हो भाई तुम, तुम्हें फर्क नहीं, तुम्हारा है, तुम्हारे अंदर वो एक आग है, बर्निंग डिजायर है, तुम पढ़ने बैठते हो सिर्फ पढ़ते हो, ये डिस्ट्रैक्ट नहीं होते, तो फिर भाई ये रखो ना, फिर भाई आपके लिए online बेटर है। इंडीड मैं कहता हूँ जो बच्चे online भी पढ़ रहे हैं और जिन जिनके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है, तो उनको मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ आप अपना जो स्मार्टफोन है उसको एक या दो साल के लिए त्याग कर दीजिए, अपने कंप्यूटर पे पढ़ाई करिए, लैपटॉप पे पढ़ाई करिए, क्योंकि वो इतने एडिक्टिव नहीं होते जितने फ़ोन होते हैं। और डब्बा फ़ोन रखो। इंडीड जो बच्चे offline में पढ़ रहे हैं भाई वो भी डब्बा फ़ोन रखा करें। डब्बा फ़ोन बस फ़ोन करने के काम आता है, वो नोकिया वगैरह का आते हैं ना, वो ब्लैक एंड वाइट है, बस वो रखो है ना। तो भाई ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखना, रैंक बर्बाद कर सकता है चाहे online पढ़ रहे हो offline पढ़ रहे हो, इस पर ध्यान रखना भाई सब बच्चे, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। जो बच्चे मेरी क्लासेस में आते हैं, पहली क्लास में आई थिंक सबको पता होगा रिचुअल्स होते हैं, शपथ ली जाती है, तो उसमें सबसे पहली शपथ ये होती है फ़ोन उठा के फेंक दो, फोटो फ़ोन मम्मी पापा को दे दो एक दो साल के लिए, और लैपटॉप वगैरह पे पढ़ाई करो, ये रहती है ना। पर जिन बच्चों के पास ऑप्शन नहीं है वो ध्यान रखें ना, बहुत संभल के यूज़ करना है इसको, बहुत संभल के।
सोशलाइजिंग, देखो ये एक फैक्टर है ना, ये कैसा फैक्टर है भाई, देखो ये चीज़ें यार कई बार online में चीज़ें मोनोटोनस हो जाती है ना, क्योंकि तुम घर पे बैठ के पढ़ रहे हो, हर रोज पढ़ रहे हो, एक महीने पढ़ लिए, दो महीने पढ़ ले, अब कोई इंटरेक्शन नहीं हो रहा, दोस्तों से जाके बात नहीं कर रहे, है ना, तो वो थोड़ा सा बोरिंग सा हो जाता है ना। जब आप offline में जाते हो, है ना, तो भाई आपके भाई दस दोस्त भी बनते हैं, बात करते हो, थोड़ा एंटरटेनमेंट हो जाता है, दिमाग फ्रेश हो जाता है। तो ये एक चीज़ है, ये तुम्हें देखना पड़ेगा यार, ये वाला फैक्टर तुम्हारे लिए कितना है ना, क्योंकि ये चीज़ online में पॉसिबल नहीं है ना, ठीक है। तो इसके लिए कुछ सॉल्यूशन ये है भाई, देखो, है ना, पर ये याद रखना ये टू मच हो जाए तो नेगेटिव भी बन जाता है। जैसे kota में बच्चे जब जाते हैं तो भाई फिर दोस्ती और यारी और गैंग इतने बन जाते हैं कि दिन भर साइबर कैफे में बैठे हैं, मूवीज़ देख रहे हैं दिन भर, है ना। हमारे ज़माने में तो ऐसा ही होता था, अब अलग अलग तरीके हो गए लोगों के, तो फिर भाई पता चले कि क्लास ही बंक मारे जा रहे हैं, तो फिर ये नेगेटिव भी बन सकता है। तो वो मतलब समझ लो ना, हर चीज़ पर तुम्हें ध्यान रखना है। अगर तुम वो इंसान हो भाई जो तो गलत संगति में पड़ जाता है, जो ज़्यादा दोस्ती यारी में पड़ जाता है, तो भाई offline फिर तुम्हारे लिए फिर चुपचाप घर पे online बैठ के पढ़ो, ये भी एक फैक्टर है, ध्यान रखना होगा तुम्हें, ना। ये पेरेंट्स को भी ध्यान रखना है, क्योंकि पेरेंट्स को पता होता है उनके बच्चे के बारे में, ठीक है। तो online में जो बच्चे पढ़ रहे हैं भाई वो ये है, उसके एक अच्छा सा सॉल्यूशन बताऊंगा। अपने आजू बाजू ऐसे स्टूडेंट देखो जो तुमसे ज़्यादा सीरियस हो पढ़ाई के लिए, चाहे फिर वो किसी और एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं, उनके साथ बैठ के पढ़ाई करो, वो कलेक्टिव एनर्जी मिल जाएगी। पर तुमसे ज़्यादा सीरियस होने चाहिए पढ़ाई के लिए। ऐसे होने चाहिए कि तुम अगर बोलो कि पंद्रह मिनट का ब्रेक ले ले तो तुम्हें चुपचाप डांट के बैठा दे कि पढ़ाई करो, तो भाई उन लोगों के साथ पढ़ाई करो तो भाई बोरिंग भी नहीं होता, सही रहता है। अगर ऐसे दोस्त मिल जाए, ऐसे दोस्त मिल जाए तो, बनना नहीं, हर किसी के साथ नहीं घूमना फिरना। हाँ भाई, ये बैकअप क्लासेस रिकॉर्डिंग, ये एक बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट है offline का ना। भाई आपकी कोई क्लास मिस हो गई तो मिस हो गई, फिर वो नहीं मिलनी है ना, तो वो online में मिल जाती है ना, और कभी ना कभी कुछ ना कुछ क्लासेस मिस हो जाती है, बीमार पड़ जाते हैं, कुछ भी हो जाता है ना, तो आपको यहाँ पर रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है ना, ये बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है ना। डाउट्स, है ना, डाउट्स वाली बात करें ना, तो देखो यार ये अब डिपेंड करता है आप कहाँ पढ़ रहे हो ना, ठीक है, हर जगह इसमें बहुत वेरिएबल है। देखो offline में बच्चों का डाउट रिजॉल्व होना बहुत बड़ा इशू था, स्पेशली मैं बता देता हूँ kota वाली कोचिंग्स में ना, क्योंकि वहाँ पे आप बच्चे ज़्यादा, नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा होते हैं, आप उतना ज़्यादा इंटरेक्ट कर नहीं पाते। क्लास में टीचर जितना पॉसिबल होता है अपनी डाउट डिस्कस कर लेता है। उसके बाद डाउट बेंचेस होती है वहाँ पे, है ना, जहाँ पे फ्रेशर टीचर्स बैठे होते हैं, एक साल दो साल, है ना, कॉलेज के होते हैं, तो आप उनसे जाके डाउट पूछ सकते हो, है ना। ये था ना। Online में भी डिपेंड करता है आप कहाँ पढ़ रहे हो ना, पर आज देखो आप unacademy पढ़ रहे हो और जो बच्चे मुझसे पढ़ रहे हैं ना, इंडीड जो बच्चे फिजिक्स लाइव कोड यूज़ करके आए, प्रीमियम ग्रुप में पढ़ रहे हैं, मतलब प्रीमियम ग्रुप में मेरे गाइडेंस में, उनके तो भाई सुबह से रात तक डाउट चलते रहा, है ना। तो मैं ये बता देता हूँ, ये तो ये पूरे इंडिया की बेस्ट डाउट सॉल्विंग है। प्रीमियम ग्रुप मतलब पूरे इंडिया की बेस्ट डाउट सॉल्विंग है, आप online offline में कंपेयर कर लो। तो मैं जिस समय डाउट आएगा ऑन द स्पॉट सॉल्व हो जाएगा। उसके बारे में मैंने एक वीडियो बना के डाल दिया है, तुम डिस्क्रिप्शन में लेंगे, तुम उसे देख सकते हो ना, ऑन द स्पॉट। और सारे डाउट सीनियर टीचर करते हैं ऑन द स्पॉट. संडे को भी चलते हैं, छुट्टी के दिन भी चलते हैं, चाहे होली हो, चाहे ईद हो, चाहे दिवाली हो, कुछ भी हो, हर दिन सुबह से लेकर रात तक डाउट, है ना। पर अगेन तुम्हें भाई जिस भी कोचिंग में जा रहे हो वहाँ तुम्हें देखना पड़ेगा, ये एक इशू रहता है offline में ना, ठीक है। जो छोटे चालीस पचास बैच वाले होते हैं ना, वहाँ पे भी मतलब ध्यान रखना है ना, उनके पास डाउट फैकल्टीज की बहुत सारी टीम है या नहीं, पूरा पता कर लेना है ना, वरना ये इशू बन जाता है।
बात करें क्विजेस और टेस्ट सीरीज की है ना, तो अभी तक तो भाई online की टेस्ट सीरीज ही फेमस है और वही ज़्यादा अच्छी चलती है ना, है ना, offline की है ना। online में बच्चों को दिक्कत आ रही है ना, पर ये चीज़ भी बदल रही है ना। पर NEET के बच्चे के लिए बात करें तो यार offline वाली ज़्यादा बेटर हो जाती है, क्योंकि उसका एग्जाम बता offline होता है ना, ठीक है। तो लास्ट में एंड में कुछ पेपर offline हमेशा ही देने चाहिए ना। JEE की बात करें तो भाई online पेपर हो रहा है तो online वाली बेटर है ना, बट वो अगेन देखना पड़ेगा ना। पर हाँ अभी तक तो यार offline वाली बेटर है ना। रिवीजन की बात करें तो भाई offline में रिवीजन जैसा कोई सिस्टम नहीं होता, सिलेबस होने का सब लोग घर चले जाते हैं अपने, है ना। online में भाई प्रॉपर रिवीजन क्लासेस चलती है ना, ठीक है। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, अगर तुम offline पढ़ रहे हो तो बाद में यार तीन महीने चार महीने का सब्सक्रिप्शन लेके अपना रिवीजन वगैरह भी कर सकते हो ना। तो देखो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो मैंने तुम्हें बता दिए जिसके बेसिस पे तुम डिसाइड कर सकते हो तुम्हारे लिए क्या सही रहेगा ना। अगर मैं समराइज करूं, सीधी सी बात बोलूं, देखो भाई अगर तुम खुद से बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड नहीं रहते, खुद से बहुत ज़्यादा सेल्फ discipline नहीं हो, दिन अगर तुम्हें खुद के भरोसे छोड़ दिया जाए तो तुम पूरे टाइम बारह घंटे पढ़ाई नहीं करोगे दिन में, तो भाई offline चले जाओ। पर जो बच्चा खुद से बहुत ज़्यादा discipline है, जो डिस्ट्रैक्ट नहीं होता है, जो लेक्चर के नाम पे यूट्यूब पे वीडियो नहीं देख रहा है, है ना, कुछ भी यार मूवी देखने लगे, ये सब हरकतें नहीं कर रहा है, तो भाई online बहुत बेस्ट है। समय वगैरह बहुत बचता है, इकोनॉमिकल है यार, घर पे अपने रहते हो, है ना, घर पे रहो बढ़िया, मम्मी पापा के साथ रहो, है ना। बहुत सारी होम सिकनेस होने से, गलत संगतियों से, बहुत सारी चीज़ों से बच जाते हो, बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के तुम्हारी अच्छे तरीके से पढ़ाई हो जाती है ना। पर यह ना हो जाए कि मोबाइल से ही डिस्ट्रैक्ट हो जाओ। तो I hope इससे तुम्हें हेल्प मिली होगी, है ना। और भाई वीडियो को लाइक कर देना, अच्छा लगे तो अपने दोस्तों वगैरह के साथ शेयर कर देना, तुम्हें लगता है जिस भी दोस्त को इसकी जरूरत है। और तुम अपने पेरेंट्स को भी ये वीडियो भी दिखा सकते हो इनकेस, है ना, क्योंकि कई बच्चे online पढ़ना चाहते हैं, पेरेंट्स offline भेजे होते हैं, या फिर कई बच्चे offline पढ़ना चाहते हैं, पेरेंट्स online पढ़ा रहे होते हैं, तो उनको भी इसको देखने से बहुत सारे हेल्प मिलेंगे, बहुत सारे पॉइंटर्स पता चलेंगे कि भाई क्या सही है और क्या गलत है ना। इसके अलावा अगर कोई क्वेरी है तो व्हाट्सएप पे डाल देना है ना, मतलब यहाँ पे कमेंट में लिख देना है ना, कमेंट में लिख देना तुम्हारी जो भी क्वेरी है, है ना, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगा रिप्लाई करने का, है ना। और नहीं तो मैं बता देता हूँ, मैं अपना जो बच्चे प्रॉपर मुझसे आके unacademy पर पढ़ना चाहते हैं ना, तो मेरे हर थोड़े दिन में NEET और JEE के न्यू बैचेस आते रहते हैं और unacademy पर ऑफर भी चलता रहता है। तो जो बच्चे मुझसे आके पढ़ना चाहते हैं, है ना, मेरा व्हाट्सएप नंबर इंडीड तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तुम मुझे सीधा व्हाट्सएप कर सकते हो कि सर अभी आपका कौन सा नया बैच है और इस समय unacademy पे क्या ऑफर चल रहा है, I guide you, है ना। चलो बाय बाय गाइस।